Kohlberg's theory of moral reasoning या फिर हम इसको Kohlberg's theory of moral development भी कहते हैं। देखिए, मोरल का मतलब होता है राइट और रॉन्ग, यानी कि ये चीज़ का फैसला लेना कि क्या सही है क्या गलत है और उसी के अकॉर्डिंग अपना बिहेवियर भी शो करना। तो ये जो मोरालिटी है ये जो है धीरे धीरे एज वाइज जो है डेवलप होती है और एक पर्टिकुलर टाइम पर क्या सही है क्या गलत है ये भी चेंज होता रहता है, यानी कि इसके पीछे का रीज़न भी जो है चेंज होता रहता है। हो सकता है कि बचपन में अगर आप कहें कि कोई पर्सन है वो चोरी कर रहा है तो आप उसको जो है गलत मानोगे, लेकिन एक स्टेज पर आकर आप उसके पीछे रीज़न जानना चाहोगे कि चोर ने चोरी क्यों की। अगर लगता है कि चोर ने चोरी जो है किसी रीज़न से की थी, कोई मजबूरी थी उसकी, तो कहीं ना कहीं आप जो है उस पर्सन को आप राइट भी कह सकते हो। तो यानी कि जो मोरालिटी है ये धीरे धीरे जो है एज के साथ डेवलप होती है और इसी डेवलपमेंट स्टेज को जो है Kohlberg's theory of moral reasoning में बताया गया है। तो टोटल थ्री लेवल हैं और सिक्स स्टेजेस हैं इस Kohlberg's theory of moral reasoning में। तो मोरल डेवलपमेंट क्या है? Moral development is the process by which people develop the distinction between right and wrong. इसके बीच में डिफरेंशिएट करना ही जो है मोरल डेवलपमेंट कहलाता है। और राइट और रॉन्ग के पीछे जो रीजनिंग होती है उसी को हम मोरल रीजनिंग कहते हैं। यानी कि कोई चीज़ सही है तो क्यों सही है, कोई चीज़ गलत है तो क्यों गलत है, उसके पीछे क्या लॉजिकल है, क्या लॉजिकल प्रोसेस है determining the what is wrong what is right, तो उसी को हम मोरल रीजनिंग कहते हैं। तो Kohlberg's theory of moral development is a theory that focuses on how children develop morality and moral reasoning, यानी कि चिल्ड्रन जो है अपने एज के साथ कैसे मोरालिटी और मोरल रीजनिंग को जो है डेवलप करते हैं, उसके लिए जो है यहाँ पर सिक्स स्टेजेस थ्री लेवल जो है बताए गए हैं। ये जो थ्योरी है इसको डेवलप की गई थी अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट लॉरेंस कोहलबर्ग द्वारा। तो इन्होंने जो है एक कहानी सुनाई थी, एक स्टोरी सुनाई थी, हिंज स्टील द ड्रग. ये जो है Heinz dilemma के नाम से भी जाना जाता है। तो हिंज स्टील द ड्रग ये स्टोरी जो है उन्होंने अपने इंटरव्यू, जिनसे इंटरव्यू डेटा कलेक्ट कर रहे थे चिल्ड्रन से, उनसे उनको जो है ये स्टोरी सुनाई। उसमें इन्होंने बताया कि हिंज नाम का एक पर्सन था जो कि मिडिल क्लास पर्सन था और जो है उसकी वाइफ जो है अचानक से बीमार हो जाती है, कैंसर के डिजीज से वो जो है बीमार हो जाती है और एक डॉक्टर ने उसको दवाई लिखी और वो दवाई जो है एक लोकल फार्मासिस्ट के पास ही सिर्फ मिलती है और वो जो लोकल फार्मासिस्ट है उसी ने उस दवाई को बनाया है जिसकी कॉस्ट थी ट्वेंटी डॉलर, बीस डॉलर में जो है वो दवाई मैन्युफैक्चर हुई है। लेकिन जब हिंज जो है वहाँ पर पहुँचता है उस दवाई को लेने के लिए तो उस लोकल फार्मासिस्ट ने उसको जो है टू थाउजेंड डॉलर्स डिमांड किए, यानी कि उस दवाई को जो कि बीस डॉलर में बना है उसको जो है वो दो हज़ार डॉलर में जो है बेचने के लिए हिंज को बोलता है। तो हिंज बोलता है कि वो जो है किसी तरीके से एक हज़ार डॉलर इकट्ठा कर लेता है, लेकिन जो लोकल फार्मासिस्ट था उसने जो है हिंज को वो दवाई नहीं दिया। तो अब इस केस में हिंज ने जो है अपनी वाइफ को प्रोटेक्ट करने के लिए, बचाने के लिए हिंज ने जो है लोकल फार्मासिस्ट की दवा दुकान में जो है घुसकर चोरी कर लेता है और वो दवाई लेकर चला जाता है। तो ये जो है स्टोरी जो है बहुत सारे स्टूडेंट, बहुत सारे चिल्ड्रंस के सामने ये स्टोरी जो है लॉरेंस कोहलबर्ग ने सुनाई और उसके बाद उन्होंने कुछ उसके पीछे क्वेश्चंस पूछे। इस स्टोरी के बाद कुछ क्वेश्चंस पूछे जिसके बेसिस पर लॉरेंस कोहलबर्ग ने जो है मोरल रीजनिंग के स्टेजेस को डेवलप किया। तो सब इसमें कुछ क्वेश्चन थे जैसे कि should Heinz have stolen the drug, यानी कि क्या जो हिंज है उनको ड्रग को स्टोल करना चाहिए था। Would it change anything if Heinz did not love his wife, अगर हिंज जो है अपनी वाइफ को प्यार नहीं करता तो क्या जो है चोरी नहीं करता जो हिंज है। या what if the person dying was a stranger would it make any differences, यानी कि जो पर्सन मर रहा है अगर वो कोई स्ट्रेंजर होता तो क्या तब भी हिंज वही काम करता। या फिर should the police arrest the chemist for murder if the woman dies, यानी कि केमिस्ट ने दवाई नहीं दिया, एक हज़ार डॉलर देने पर भी जो है दवाई नहीं दिया जबकि उसकी कॉस्ट बीस डॉलर थी, तो क्या इस केस में अगर वाइफ मर जाती है तो पुलिस को जो है फार्मासिस्ट को गिरफ्तार करना चाहिए था। तो यानी कि different different type of question जो है वहाँ पे इस स्टोरी के बेसिस पे पूछे गए, किनसे, उन सभी बच्चों से जिनको जो है इस रिसर्च में जो है इंक्लूड किया गया था। और इस स्टोरी के जो क्वेश्चंस थे उनके आंसर्स के पीछे रीजनिंग क्या है, यानी कि अगर आप कहते हो कि हिंज को चोरी नहीं करनी चाहिए थी, या फिर आप कहते हो कि हिंज को चोरी करनी चाहिए थी, आप कहते हो कि पुलिस को अरेस्ट नहीं करना चाहिए या फिर पुलिस को अरेस्ट करना चाहिए, तो इसके पीछे रीजनिंग क्या है उस चीज़ को जानना जो है यहाँ पर रिसर्च का मेन मोटिव था। तो Kohlberg was interested not in whether the boys जज the action right और wrong but in the reason for the decision, यानी कि जो बॉयज़ थे उन्होंने इस क्वेश्चंस के आंसर सही या फिर गलत में दिए हैं उसको जानना जरूरी नहीं था। यहाँ पर जानना ये जरूरी था कि उन्होंने सही कहा तो क्यों कहा और गलत कहा तो क्यों कहा। He found that these reasons tended to change as the children got older, यानी कि उन्होंने अपने रिसर्च में पाया कि जैसे जैसे जो है स्टूडेंट जो चिल्ड्रंस हैं वो बड़े होते हैं वैसे वैसे जो उनका रीज़न होता है वो चेंज होता रहता है, tended to change as the children got older. तो जो रीज़न होता है कि कोई चीज़ सही है कोई चीज़ गलत है उसके पीछे जो रीज़न होता है वो धीरे धीरे एज के साथ क्या होता है, चेंज होता रहता है। तो इसी के बेसिस पे ये जो स्टोरी सुनाई और डेटा कलेक्ट किया उसके बेसिस पे कोहलबर्ग ने जो है मोरल डेवलपमेंट के स्टेजेस को, मोरल रीजनिंग के स्टेजेस को तीन लेवल और सिक्स स्टेजेस में डिवाइड किया और हर लेवल में दो दो स्टेज, यानी कि टोटल तीन लेवल सिक्स स्टेजेस, हर लेवल में दो दो स्टेजेस हैं। तो जो यहाँ पर हम बात करें तो सबसे पहले जो बच्चा छोटा होता है जब वो स्कूल जाता है फर्स्ट सेकंड थर्ड क्लास में होता है तो वहाँ पर देखेंगे आप वो ओबीडियंट होता है, यानी कि पापा मम्मी ने जो कहा वही करेगा, या फिर पेरेंट्स ने या फिर जो टीचर्स ने जो कहा वो करेगा। टीचर्स ने बता दिया कि नहीं बेटा ये करना गलत है तो बच्चे को पता चल जाता है कि हाँ ये करना गलत है, और टीचर ने बताया कि ये करना सही है तो बच्चा जो है वही काम करेगा जो सही होगा। तो बच्चे के अकॉर्डिंग वो काम सही होगा, क्यों? क्योंकि टीचर ने कहा है। बच्चे के अकॉर्डिंग वो काम गलत होगा, क्यों? क्योंकि पेरेंट्स ने कहा है। तो यानी कि जो बच्चा है उसके राइट और रॉन्ग के पीछे जो रीज़न होता है वो अथॉरिटी होता है, यानी कि उसके टीचर्स ने कहा, उसके पेरेंट्स ने कहा, इसलिए वो चीज़ राइट है या फिर रॉन्ग है, यहाँ पर ये रीज़न होता है स्टार्टिंग में। और धीरे धीरे जैसे चिल्ड्रन जो है ग्रो करता है तो उसको पता चलता है नहीं सभी का अपना अपना व्यू पॉइंट होता है और सबका खुद का इंटरेस्ट होता है, उसके अकॉर्डिंग जो है वो राइट या रॉन्ग को जो है डिसाइड करते हैं कि क्या राइट है क्या रॉन्ग है। उसके बाद फिर जैसे जैसे और बड़ा होता है तो वो जो है सोसाइटी में आता है, उसको सोशल नॉर्म्स के बारे में पता चलता है और फिर वो जो है इस अकॉर्डिंग जो है राइट और रॉन्ग को डिसाइड करता है कि लोग उसको एक्सेप्ट करेंगे कि नहीं एक्सेप्ट करेंगे। यानी कि अगर वो कोई काम करता है और लोगों ने, सोसाइटी ने एक्सेप्ट कर लिया, उसके फ्रेंड ने एक्सेप्ट कर लिया, तो उसको लगेगा हाँ ये तो सही काम है। और वहीं पर अगर वो कोई गलत काम करता है, लोगों ने उसको रिजेक्ट कर दिया, लोगों ने उसको रिजेक्ट कर दिया, उसकी सोसाइटी ने रिजेक्ट कर दिया, तो उसको लगेगा नहीं ये गलत काम है, यानी कि वो गुड बॉय बैड बॉय वाला सीन यहाँ पर आ जाता है। उसके बाद जैसे जैसे धीरे और वो डेवलप करता है तो उसको पता चलता है कि हाँ सोसाइटी में डिफरेंट डिफरेंट रूल्स हैं, उन रूल्स को, उन लॉज को जो है फॉलो करना चाहिए, नहीं तो आपको जो है पनिशमेंट मिलेगा। और वहीं पर जैसे जैसे वो और गौर करते हैं तो वो जो है कभी कभी लॉ के अगेंस्ट जाकर भी जो है कोई काम करके आते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि वो चीज़ सही थी और लॉ के अकॉर्डिंग वो चीज़ गलत थी। और वहीं पर यूनिवर्सल प्रिंसिपल आ जाता है, यानी कि वो इतने ओल्डर हो जाते हैं, इतना ज़्यादा उनका डेवलपमेंट हो जाता है एज का, कि वो लोग जो है अपने खुद का जो है मोरल गाइडलाइन सेट बना लेते हैं। यानी कि लॉ क्या कह रहा है उससे उनको मतलब नहीं होता, उनके अकॉर्डिंग जो है, उनके जो है मोरल गाइडलाइन के अकॉर्डिंग जो है वो चीज़ सही है फिर गलत है, उसके अकॉर्डिंग जो है वो डिसाइड करते हैं, उसके अकॉर्डिंग जो है वो राइट और रॉन्ग को डिसाइड करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला स्टेज क्या है, level one, that is pre conventional level. तो यहाँ पर क्या होता है कि ये जो प्री कन्वेंशनल लेवल होता है, यहाँ पे जीरो से एट या नाइन एज तक के बच्चों को रखा जाता है इस लेवल में। तो यहाँ पर क्या होता है कि चाइल्ड एक्सेप्ट दी अथॉरिटी, यानी कि जो पेरेंट्स ने बोल दिया कि ये सही है ये गलत है, वही बच्चा मान लेता है। टीचर्स ने बोल दिया कि ये सही है ये गलत है, तो वहाँ पर जो राइट और रॉन्ग होता है वो बच्चा एक्सेप्ट कर लेता है। यानी कि मोरल कोड ऑफ अदर्स, यहाँ पर जो बच्चा है वो राइट और रॉन्ग के पीछे खुद का रीजन नहीं देता है, बल्कि पेरेंट्स ने बोला है, टीचर्स ने बोला है, उसके पीछे रीजन ये देता है। तो people at this level don't have their own personal sense of right and wrong yet, यानी कि इस लेवल पर बच्चों को ये नहीं पता होता है कि कोई चीज़ राइट है तो क्यों राइट है, कोई चीज़ रॉन्ग है तो क्यों रॉन्ग है। वो किसी ने उनको बता दिया है इसलिए वो राइट है, और किसी ने उनको बता दिया कि ये चीज़ गलत है इसलिए वो गलत है, बस। तो if an action leads to punishment it must be bad, यानी कि बच्चों को ये लगता है कि अगर कोई एक्शन हुआ है, कोई काम किया है और उसकी वजह से उसको पनिशमेंट मिला है, तो यानी कि वो बैड वर्क होगा। और वहीं पर कोई एक्शन किया है और उसके बदले उसको रिवॉर्ड मिला है, यानी कि वो अच्छा काम होगा। तो राइट और रॉन्ग के पीछे इस एज में खुद का लॉजिक नहीं होता, बल्कि किसी और ने बता दिया कि हाँ ये राइट है तो राइट होगा, ये गलत है तो ये गलत होगा। तो तो इस लेवल पर यानी कि प्री कन्वेंशनल लेवल पर दो स्टेजेस हैं, stage one obedience and punishment orientation. तो इसमें चाइल्ड को जो बताया जाता है, जो उसके अथॉरिटी होते हैं, पेरेंट्स होते हैं, टीचर्स होते हैं, उसको जो बताते हैं कि ये राइट है ये रॉन्ग है, वही चीज़ वो उसको एक्सेप्ट कर लेता है। द चाइल्ड और individual is good to avoid being punished. If a person is punished they must have done wrong, यानी कि उनकी ये मान्यता होती है, इनका ये सोचना होता है कि अगर किसी पर्सन ने उसको जो है पनिशमेंट मिला है यानी कि उसने कोई गलत काम किया होगा, और अगर किसी पर्सन को अवार्ड मिला है, रिवॉर्ड मिला है, यानी कि उसने अच्छा काम किया होगा। तो अगर हिंज के केस को यहाँ पर समझें तो इसके अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए था कि हिंज को स्टील नहीं करना चाहिए, चोरी नहीं करना चाहिए था, क्योंकि उसको पनिशमेंट मिलेगा, इसलिए हिंज को चोरी नहीं करना चाहिए। तो हिंज को चोरी नहीं करना चाहिए यानी कि चोरी करना रॉन्ग है। क्यों? क्योंकि आपके पेरेंट्स ने, आपके टीचर्स ने आपको बताया है कि अगर आपको पनिशमेंट मिल रहा है किसी वजह से तो यानी कि वो काम जो है रॉन्ग होगा। स्टेज टू क्या है? इंडिविजुअलिज्म एंड एक्सचेंज। तो जैसा कि बताया कि धीरे धीरे चिल्ड्रन ग्रो करता है और वो रिकॉग्नाइज करता है कि that there is not just one right view, यानी कि सिर्फ एक ही सही व्यू नहीं है, सभी लोगों का अपना अपना व्यू है। Different individuals have different view point, जज action based on how they serve individual needs. यानी कि यहाँ पर क्या होता है कि वो किसी पर्सन की नीड्स का कैसे फुलफिल हो रहा है उसके बेसिस पे जज करते हैं। तो इस स्टेज के अकॉर्डिंग जो हिंज की नीड थी वो फुलफिल होनी चाहिए, क्योंकि वहाँ पर उसकी वाइफ जो है बीमार थी, हिंज को दवा की जरूरत थी, हिंज को जो है वहाँ पर उसकी नीड फुलफिल होनी चाहिए थी। तो सभी की अपनी अपनी नीड्स होती हैं, सभी की इंडिविजुअल नीड्स होती हैं, वो फुलफिल होनी चाहिए। सबका अपना अपना जो है वहाँ पर पॉइंट ऑफ व्यू होता है। तो इस स्टेज में जाके बच्चे इस चीज़ को समझते हैं कि नहीं, मेरा मानना कुछ और है, उनका मानना कुछ और है। फिर आता है लेवल टू, यानी कि द कन्वेंशनल लेवल। तो यहाँ to ten to thirteen years के आसपास, यानी कि जो अर्ली एडोलसेंस एज होता है उस एज के बीच में बच्चों को यहाँ पर कंसीडर किया जाता है। तो इस एज पर children believe that social rules and expectation of other determine what is acceptable और व्हाट इज अनएक्सेप्टेबल बिहेवियर। यानी यहाँ पर क्या होता है कि आपने देखा होगा कि बहुत बच्चे ऐसे होते हैं कि अगर लोगों को पसंद आ रहा है उनका काम तो वो काम करेंगे, चाहे वो गलत ही हो, और अगर लोगों को पसंद नहीं आ रहा है वो काम, चाहे वो सही हो, तो वो काम वो नहीं करेंगे। तो ये चीज़ जो है यहाँ पर होती है इस स्टेज पे, कन्वेंशनल लेवल पे। यानी कि सोशल रूल क्या कहता है, लोग आपको एक्सेप्ट कर रहे हैं कि नहीं एक्सेप्ट कर रहे हैं, आपका बिहेवियर जो है, चाहे आपने गलत किया हो चाहे अच्छा किया हो, लोग आपको एक्सेप्ट कर रहे हैं कि नहीं एक्सेप्ट कर रहे हैं, वो जो है यहाँ पर उसके बेसिस पर राइट और रॉन्ग को डिसाइड किया जाता है। For example, refusing to cheat on a test is a part of conventional morality because cheating can harm the academic system and create societal problem. तो यहाँ पर क्या है कि बच्चे का ये मानना है कि चीटिंग करना गलत होगा टेस्ट में, क्यों? क्योंकि अगर चीटिंग करते पकड़े गए तो सोसाइटी में बदनामी होगी और आपका जो एकेडमिक रिकॉर्ड है वो भी खराब हो सकता है। तो दैट इज कन्वेंशनल लेवल। तो यहाँ पर दो स्टेजेस हैं, stage three good interpersonal relationship और चौथा स्टेज है लॉ एंड ऑर्डर मोरालिटी। तो गुड इंटरपर्सनल रिलेशनशिप में क्या हुआ कि the child individual is good to be seen as being a good person by other. तो यहाँ पर उसकी कोशिश क्या होती है कि वो जो है दूसरे की नज़रों में अच्छा रहे, दूसरे की नज़रों में अच्छा रहे। बहुत बार आपने देखा होगा, आपको पता है कि हेलमेट लगाकर बाइक नहीं चलानी चाहिए, लेकिन फिर भी आप बिना हेलमेट के बाइक चलाते हैं, क्यों? जिससे कि लोग आपको देखें और लोग आपको देखते भी हैं, तो यानी कि आपको लगता है कि लोग आपको देख रहे हैं बाइक चलाते हुए स्टाइल में, तो आपको लगता है कि हाँ बिना हेलमेट के गाड़ी चलाई जा सकती है, लोग जो है उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं बिना हेलमेट के गाड़ी चलाना, तो आप जो है उसको बार बार बिना हेलमेट के गाड़ी चलाते हो, जबकि वो रॉन्ग होता है। तो वहीं पर आता है stage four, law and order morality. यानी कि जैसे जैसे आपका एज और ग्रो करता है, चिल्ड्रन का ग्रो एज और ग्रो करता है, आपको जो है डिफरेंट नॉर्म्स के बारे में, डिफरेंट रूल्स के बारे में सोसाइटी के पता चलता है। और उसके बाद फिर आप कहते हो कि नहीं, आपको रूल को ओबे करना चाहिए, यानी कि जो रूल है उसको फॉलो करना चाहिए, उसके अकॉर्डिंग जो है आपको डिसाइड करना चाहिए कि क्या राइट है क्या रॉन्ग है। यानी कि अब जो है आप हेलमेट लगा के चलोगे क्योंकि आपको पता चल गया है कि नहीं, गाड़ी जो है बिना हेलमेट के नहीं चलाई जानी चाहिए। ये आपकी सेफ्टी के लिए भी है और प्लस सोसाइटल नॉर्म भी है, लॉ भी है। वहीं पर जो नेक्स्ट लेवल आता है that is post conventional level. Post conventional level ये जो है आपके एडोलसेंस के बाद और जितने भी आप ओल्डर होते जाते हो उस एज में जो है ये डेवलप होता है। तो post conventional morality is when people decide based on what they think is right rather than just following the rule. तो यहाँ पर क्या होता है कि अब आप मैच्योर हो गए हो, अब आप मैच्योर हो गए हो और अब आप जो है खुद डिसाइड कर सकते हो कि क्या सही है क्या गलत है। अब जो है आप रूल के अगेंस्ट भी जाकर जो है आप डिसाइड कर सकते हो कि क्या चीज़ सही और क्या चीज़ गलत है। This means that people at this level of morality have their own ethical principle and values and don't just do what society tells them to do. यानी कि इस एज पर आकर अब आप सोसाइटी की बात नहीं सुनते हो, आप अपने खुद की बात सुनते हो, आप खुद डिसाइड करते हो कि क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है। सोसाइटी क्या कह रही है वो अब उनका दूसरा पहलू होगा, आप खुद डिसाइड करोगे कि क्या करना सही है क्या करना गलत है। People think about what is fair, people खुद डिसाइड करते हैं। Heinz should steal the drug because preserving human life is a more fundamental value than property rights. तो यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर इस लेवल पर आप आके ये कहते कि जो है हिंज को वहाँ पर मेडिकल स्टोर से दवाई ले लेनी चाहिए थी, चुरा लेनी चाहिए थी, क्योंकि किसी इंसान की जान से ज़्यादा प्रॉपर्टी का राइट जो है वो छोटा होता है। यानी कि किसी इंसान की जान ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके पास दवाई बनाने का राइट है वो कम इंपॉर्टेंट है, किसी इंसान की जान जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस बेसिस पे जो है आप यहाँ पर ये कहते कि यहाँ हिंज को जो है चोरी कर लेनी चाहिए थी। तो इस लेवल पर भी दो स्टेजेस हैं। स्टेज फाइव, स्टेज फाइव क्या है? Social contract and individual rights. The individual become aware that while rule or laws might exist for the good of the greatest number, there are times when they will work against for the interest of particular individual. तो यहाँ पर क्या है कि सबको पता है कि बहुत सारे रूल्स हैं जो कि लोगों की सेफ्टी के लिए बनाए गए हैं, लेकिन कई बार आप जो है उन रूल के अगेंस्ट भी जाकर जो है आप जो है डिसीजन मेकिंग करते हो और राइट और रॉन्ग को डिसाइड करते हो। For example in Heinz dilemma the protection of life is more important than breaking the law against stealing. यानी आपको पता था कि चोरी करना गलत है, लेकिन उस पर्सन की लाइफ को बचाना भी जरूरी है, इसलिए आप जो है जाकर चोरी कर लेते हो। तो ये social contract and individual right stage पे आता है। और वहीं पर stage six, that is universal principle. People at this stage have developed their own set of moral guidelines. इस स्टेज पर क्या होता है कि आप अपने खुद के मोरल गाइडलाइंस बना लेते हो, यानी कि आपके खुद के गाइडलाइंस होंगे कि क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है, which may or may not fit the law. यानी कि वो जो आपने गाइडलाइंस बनाई है वो हो सकता है कि जो लॉ है उसके अकॉर्डिंग हो या फिर लॉ के अगेंस्ट भी जाकर हो सकता है। This principle apply to everyone, और ये जो आप प्रिंसिपल बनाते हो ये सब पे एप्लीकेबल होता है। हालांकि कोलबर्ग का ये मानना था कि इस स्टेज पे यानी कि स्टेज सिक्स पे अभी तक जो है बहुत ही कम लोग पहुंच सके हैं, यानी कि एक ऐसा स्टेज जहां पर आप खुद के गाइडलाइंस जो है क्रिएट करते हो और उसके बेसिस पे डिसाइड करते हो कि राइट क्या है रॉन्ग क्या है। इस स्टेज पर जो है अभी तक बहुत ही कम लोग पहुंच चुके हैं। इस थ्योरी को जो है क्रिटिसाइज भी किया गया क्योंकि कुछ ही लोगों पर जो है इसको स्टडी किया गया था और जो है वेस्टर्न कल्चर के लोगों पर ही इसको स्टडी किया गया था। तो यहाँ पर इस थ्योरी में टोटल ओवरऑल जो है यही बताया गया है कि कैसे जो मोरल रीजनिंग है, यानी कि राइट क्या है रॉन्ग क्या है, इसके पीछे जो रीजनिंग है वो जो है कैसे एज के साथ डेवलप होती है। बचपन में आप जो आपके पेरेंट्स ने बता दिया वही सही है वही गलत है, धीरे धीरे आप बड़ा बड़े होते हो उसके बाद आपको समझ में आता है नहीं सोसाइटी क्या एक्सेप्ट कर रही है और सोसाइटी कौन सा बिहेवियर एक्सेप्ट नहीं कर रही है, उसके बेसिस पे जो है आप राइट और रॉन्ग को डिसाइड करते हो। उसके बाद और बड़े होते हो फिर आपको समझ में आता है नहीं लॉज बने हुए हैं और जो लॉ कहता है उसके अकॉर्डिंग काम करना चाहिए। लॉ कह रहा है कि ये काम करना सही है तो वो राइट होगा, लॉ कहता है ये काम करना गलत है तो वो रॉन्ग होगा। और उसके बाद फिर और आप बड़े होते हो उसके बाद आपको समझ में आता है नहीं कुछ कभी कभी ऐसे काम होते हैं जो कि आपको लॉ को ब्रेक करके करने पड़ते हैं और फिर और आप जब डेवलप हो जाते हो, माइंड आपका डेवलप होता है, तो आप जो है खुद के गाइडलाइंस बना लेते हो, आप खुद डिसाइड करते हो कि क्या सही है क्या गलत है। आप जो है लॉ पे या रूल्स पे आप डिपेंड नहीं करते हो या फिर सोसाइटी पर आप डिपेंड नहीं करते हो। सोसाइटी जो भी कह रही हो कहने तो, जो मैंने गाइडलाइंस बनाए हैं उसके अकॉर्डिंग क्या राइट है क्या सही है वो हम यहाँ पर डिसाइड करेंगे। तो that is stage six universal principle. तो होप आपको समझ में आ गया कि क्या है Kohlberg's theory of moral reasoning. Wish you all the best, keep watching.